प्यारे बच्चों, आज हम संस्कृत विषय में अध्ययन करेंगे चतुर्थः पाठः हास्य बालकवि सम्मेलनम। तो प्रस्तुत पाठ में हास्य बाल कवियों के सम्मेलन को प्रस्तुत किया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, सभी बच्चे ध्यान से सुने। विविध वेशभूषाधारिणः चत्वारः बालकवया मंचस्य उपरि उपविष्टाः सन्ति। तो अनेक प्रकार की वेशभूषा को धारण किए हुए चार बाल कवि मंच पर बैठे हुए हैं। अधः श्रोतारः हास्य कविता श्रवणाय उत्सुकाः सन्ति कोलाहलं च कुर्वन्ति। और नीचे श्रोताजन हास्य कविताएं सुनने के लिए उत्सुक हैं तथा वे शोर करते हैं। संचालकः अलम कोलाहलेन। अब जो संचालक है, जो उस कवि सम्मेलन को होस्ट कर रहा है, वो श्रोताओं से बोलता है, अलम कोलाहलेन, शोर मत करो। अद्य परम हर्षस्य अवसरा, आज अत्यधिक प्रसन्नता का विषय है। यत अस्मिन् कवि सम्मेलने काव्या हन्तारः कालयापकाश्च भारतस्य हास्य कवि धुरंधरा समागताः सन्ति। इस कवि सम्मेलन में काव्य का नाश करने वाले तथा समय को बर्बाद करने वाले भारतवर्ष के धुरंधर हास्य कवि आए हैं। एहि करतल ध्वनिना वयम एतेषां स्वागतं कुर्मः। आइए हम तालियों के द्वारा इनका स्वागत करें। गजाधरः सर्वेभ्यो अरसिकेभ्यो नमो नमः। अब जो पहला बाल कवि है उसका नाम गजाधर है। अब वो खड़ा उठता है और बोलता है, सर्वेभ्यो अरसिकेभ्यो नमो नमः। सभी अरसिक जनों को नमस्कार। प्रथमं तावद अहम आधुनिकं वैद्यम उद्दिश्य स्वकीयं काव्य श्रावयामि। सबसे पहले मैं आधुनिक वैद्य के विषय में अपनी कविता सुनाता हूँ। वैद्यराज नमस्तुभ्यं यमराज सहोदर यमस्तु हरति प्राणान वैद्यः प्राणां धनानि च। हे वैद्यराज नमस्तुभ्यं, तुम्हें नमस्कार है। यमराज सहोदरा, तुम यमराज के सगे भाई हो। यमस्तु हरति प्राणान, यमराज तो केवल प्राणों का हरण करता है। वैद्यम प्राणान धनानि च, परंतु वैद्य प्राणों और धन अर्थात रुपए पैसे दोनों का हरण करता है। सर्वे उच्चैः हसंती, सभी जोर से हंसते हैं। कालांतका, अब जो दूसरा बाल कवि है उसका नाम कालांतका है। फिर वो बोलता है, उसका नंबर आता है, अरे वैद्यास्तु सर्वत्र परंतु नाते मादृशा कुशलः जनसंख्या निवारणे ममापि काव्यम इदं शृण्वन्तु भवन्तः। अरे वैद्यास्तु सर्वत्र परंतु नातो, वैद्य तो सब जगह है, परंतु जनसंख्या को कम करने में मेरे जैसे कुशल नहीं हैं। ममापि काव्यम इदं शृण्वन्तु भवन्तः, आप मेरी यह कविता भी सुनिए। चितां प्रज्वलितां दृष्ट्वा वैद्यो विस्मय विस्मयामागतः नाहं गतो न मे भ्राता कस्येदं हस्तिलाघवम्। वैद्य जलती हुई चिता को देखकर, दृष्ट्वा देखकर, वैद्यो विस्मयामागतः आश्चर्य को प्राप्त हो गया। ना हम गतो न मे भ्राता, वह सोचने लगा ना तो मैं वहां पर गया और न वह मेरा भाई है। कौन? यमराज। कस्येदम हस्तलाघवम, फिर यह किसके हाथों की कला है। सर्वे पुनः हसंती, और सभी फिर हंसते हैं। तुंदिलः, अब जो तीसरा हास्य बाल कवि है वो खड़ा उठता है, उसका नंबर आता है और बोलता है तुंदिला, तुंदिला का अर्थ होता है जो पेटू होता है। तुंदलस्य उपरि हस्तम आवर्तयान, तो उसका पेट ऊंचा है और अपने पेट पे हाथ फेरते हुए बोलता है तुंदिलो अहम भो, अरे मैं पेटू हूँ। ममापि इदम काव्यम श्रूयताम जीवने धार्यताम च, मेरी भी यह कविता सुनिए और जीवन में अपनाइए। प्राणन प्राप्य दुर्बुद्धे माँ शरीरे दयाम कुरु, हे मूर्ख पराये अन्न को प्राप्त करके शरीर पर दया मत कर। प्राणन दुर्लभ लोके शरीराणि पुनः पुनः, कारण क्या है कि इस संसार में पराया अन्न दुर्लभ है तथा ये शरीर तो बार बार होते रहते हैं, अर्थात जो भी मिलता है उसे खा लेना चाहिए, क्योंकि वो पेटू है तो वह पेट के बारे में ही बोलता है। सर्वे पुनः अट्टहासम कुर्वन्ति, और सभी पुनः जोर से हंसते हैं। चार्वाकः, अब चौथा जो बाल कवि है वो चार्वाक है। अब उसका नंबर आता है और बोलता है आम आम, हाँ हाँ, शरीर शरीरस्य पोषणम सर्वथा उचित में, हाँ हाँ शरीर का पोषण सभी प्रकार से उचित ही है। यदि धनम नास्ति, यदि धन नहीं है, तदा ऋणम कृत्वापि पौष्टिका पदार्था एव भोक्तव्यः, तो ऋण करके भी पौष्टिक पदार्थों का भोग करना चाहिए। आपके पास अगर पैसे भी नहीं है तो उधार लेके क्या करना चाहिए, अच्छे अच्छे पौष्टिक पदार्थ खा लेने चाहिए। तथा कथयति चार्वाक कवि, और चार्वाक कवि कहते हैं या वा जीवेत सुखम जीवेद ऋणम कृत्वा घृतम पिबेत, जब तक जिए सुख से जिए, चाहे ऋण करके घी पिए, चाहे पैसे कितने भी उधार हो जाएं, खूब खाना चाहिए, खूब घी पूरी खानी चाहिए। श्रोता रहा, फिर श्रोतागण बोलते हैं तर्हि ऋणस्य प्रत्यर्पणम कथम, तब ऋण का बदला कैसे होगा? फिर चार्वाक बोलता है, श्रूयताम मम अव-, अवशिष्टम काव्यम, अरे मेरी शेष कविता सुनिए। घृतं पीत्वा श्रमं कृत्वा ऋणं प्रत्यर्पयेत जनः, घी पीकर परिश्रम करके व्यक्ति ऋत-, ऋण उतार दे। काव्य पाठ श्रवणेन उत्प्रेरितः एक बालकोऽपि आशु कवितां रचयति, हासपूर्वकं, हासपूर्वकं च श्रावयति। और एक बालक जो है और उनकी कविताओं को सुनकर एक बालक खड़ा उठ जाता है जो श्रोताओं में बैठा हुआ रहता है, और उसका उनके प्रति जो कवि हैं उनके प्रति कुछ बोलने का मन करता है, तो वह बोलता है, बालकः श्रूयताम श्रूयताम भो ममापि काव्यम। वो बालक बोलता है, अरे सुनिए सुनिए, आप मेरी कविता को भी सुनिए, मैं कुछ बोलना चाहता हूँ, आप उसको भी सुनिए। गजाधरम कवि चैवं तुदिलं भोजलोलुपम कालांतकम तथा वैद्यम चर्वाकम च नमाम्यहम। मैं कवि पेटू, जो तुंदिल है पेटू को, गजाधर कवि को और यमराज और वैद्य को, उस यमराज को, उस वैद्य कवि को, उस चार्वाक कवि को, जो ये चारों कवि है उनको प्रणाम करता हूँ। काव्यम श्रावयित्वा हा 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 इति कृत्वा हसति, और काव्य को सुनकर हा हा करके हंसता है। अन्ये चापि हसन्ति, और दूसरे जो श्रोता हैं वो भी हंसते हैं। सर्वे गृहं गच्छन्ति, और बाहर निकल कर सभी अपने घर चले जाते हैं। तो बच्चों, आज हमने अध्ययन किया चतुर्थ पाठः, और सभी बच्चे इस पाठ को पढ़ने का अभ्यास अवश्य करें।